जैसा आपको मालूम है, हम लोग वक्फ बोर्ड के ऊपर आज वीडियो बना रहे हैं, तो आज हम लोग देखेंगे पेपर पैटर्न कैसा होगा और जो आपका सिलेबस क्या है वो देखेंगे, काफ़ी डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि पेपर जो होगा आपका 120 मिनट का, यानी कि दो घंटे का आपका पेपर होने वाला है और कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, यानी कंप्यूटर के ऊपर होगा, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दूसरा जो है 200 मार्क्स का पेपर होने वाला है। पेपर कितने मार्क्स का होगा? 200 मार्क्स का पेपर होने वाला। और कितने क्वेश्चन होंगे? टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन पे आपको एक मार्क्स, सॉरी दो मार्क्स मिलेंगे, है ना। तो हो गया आपका 200 मार्क्स, ठीक है। तो ये बेसिक हो गया पेपर पैटर्न। अब बात करते हैं सिलेबस के अंदर और अलग अलग सेक्शन का जो वेटेज रहेगा वो। तो ये जो है सबसे पहले जो ऑफिसर लेवल है, ऑफिसर लेवल, और दूसरा जो स्टेनोग्राफर, स्टेनोग्राफर के साथ क्लर्क है, है ना, क्लर्क और स्टेनोग्राफर तीनों के लिए सेम पैटर्न है सिलेबस का, ठीक है। तो मराठी जो है दस परसेंट जो है दस क्वेश्चन मराठी का पूछेगा, ज़्यादातर उसमें ग्रामर्स वगैरह पूछे जाएंगे और कुछ आसान किस्म के जो मीनिंग वगैरह रहते हैं वो पूछे जाते हैं। अंग्रेजी में भी सेम वही चीज़ है, ज़्यादातर ग्रामर के पार्ट पूछे जाएंगे। फिर बात करते हैं उर्दू का, दस क्वेश्चन उर्दू का पूछा जाएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं सामान्य ज्ञान, है ना, जनरल नॉलेज की बात कर लेते हैं, है ना, करंट अफेयर्स वगैरह सब आ गया उसमें। तो पैंतीस क्वेश्चन जो है इसमें से पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बौद्धिक चांचड़ी के अंदर अगर हम लोग बात कर लें तो उसमें क्या क्या आता है, तो आपका मैथ्स हो गया, मैथ्स और मैथ्स प्लस आपका क्या आएगा, रीजनिंग, ठीक है। और मैथ्स में क्या आ सकता है, पूरा दसवीं तक का जो सिलेबस होता है, बेसिक चीज़ें जो आपको मालूम होगा, या आप टीचर एग्जाम दिए हैं तो जिस तरह का सिलेबस होता है सेम टू सेम वही चीज़ है। और TET वाले तो भी आपको पता ही होगा, रीजनिंग वगैरह भी सेम उसी तरह का आएगा। रीजनिंग अगर बेसिक हम लोग बात करते हैं, ब्लड रिलेशन हो गया, डायरेक्शन हो गया, ठीक है, इस तरह के और जो टाइप के क्वेश्चंस रहते हैं वो होते हैं, ठीक है। और मैथ्स के अंदर जो बात कर लेते हैं तो मैथ्स के अंदर आपका अलजेब्रा के जो क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं, टाइम डिस्टेंस, फिर उसके बाद टाइम डिस्टेंस के अलावा जो होता है बोट हो गया, स्ट्रीम हो गया, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन होते हैं जैसा आपको मालूम हो गया। फिर परसेंटेज वाले क्वेश्चन होता है, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, ये सारे इस टाइप के क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन आ सकता है आपको। फिर उसके बाद आपको क्या आएगा, अप्रोक्सीमेशन भी पूछ सकता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो बहुत से टाइप के जो क्वेश्चन है आपको मालूम ही होगा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको करना है, तो एग्जैक्टली इस तरह से आपको तैयारी करना है। और ये भी हो गया, तो ये पूरा कैसे बन जाता है, देखो थर्टी फाइव क्वेश्चन ये, थर्टी फाइव क्वेश्चन ये, बाकी तीस क्वेश्चन ये, टोटल कितने हो गए, सौ क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे जूनियर इंजीनियर का बात करूँ तो जूनियर इंजीनियर में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। बट इससे पहले मैं एक चीज़ और बताता चलूँ कि हम लोग जल्द ही कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, पाँच सितंबर से कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। पाँच सितंबर से कोर्स कोर्स लॉन्च करने वाले, जिसकी फीस जो होगी इतनी फीस है, ठीक है, एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया फीस है, जिसके अंदर हम लोग कंप्लीट सिलेबस पढ़ाने वाले हैं। आपको ये भी बताता चलूँ, इस एग्ज़ाम के अंदर कंपटीशन बहुत कम रहेगा, बहुत बोले तो बहुत ज़्यादा कम रहेगा, कि ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है, दूसरी जो चीज़ है, यहाँ पे कंडीशन डाल दिया कि सिर्फ मुस्लिम कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, उर्दू जानना चाहिए, उर्दू लिखना पढ़ना दोनों आना चाहिए, तो इसकी वजह से कंपटीशन बहुत ज़्यादा ही कम हो जाता है, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा, अगर आप इसकी प्रॉपरली तैयारी करते हैं, स्टडी करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आसानी से एग्ज़ाम आप क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर कंडीशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से कंपटीशन बहुत कम है। हर बंदा इसको अप्लाई नहीं करेगा। क्यों नहीं अप्लाई करेगा? क्योंकि उनके दिमाग में आएगा अरे वैकेंसी बहुत कम है तो अप्लाई करके क्या फ़ायदा, ठीक है। तो मैं यही बोलूँगा कि आपको ज़रा भी ज़रूरत है, थोड़ा सा मेहनत करोगे तो डेफिनेटली एग्जाम आप क्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो फीस कितना है? वन ट्रिपल नाइन ये फीस है आपका, क्योंकि एक प्रॉपर गाइड हम लोग करेंगे कि एग्जाम में प्रिपरेशन कैसे करना है, एग्जाम कैसे देने का है, ठीक है। और लगातार आपको कोऑपरेट करते रहेंगे, आपकी हेल्प करते रहेंगे, कुछ डाउट रहेगा उसको भी सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मोर डिटेल के लिए मेरा जो नंबर है इस पर आपको व्हाट्सअप करना है, है ना। तो कोर्स को एनरोल करने के लिए आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको मालूम ही होगा हमारे लेक्चर्स कैसे रहेंगे, पुराने वीडियो आप देख सकते हैं मैथ्स वगैरह के, है ना। तो बहुत सारे वीडियो हमने बनाए हैं, ठीक है। तो मैथ्स रीजनिंग जो स्पेशली हम लोग इस पर कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और करंट अफेयर्स इंग्लिश वगैरह को भी कवर करेंगे। तो आगे बात कर लेते हैं हम लोग जूनियर इंजीनियर का। तो जूनियर इंजीनियर के अंदर भी तीस क्वेश्चन जो होगा आपका आपके सब्जेक्ट से होगा, यानी इंजीनियर का जो भी सब्जेक्ट रहता है उससे होगा। मराठी के दस क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश अंग्रेजी के दस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो उर्दू नहीं दिया है, बट यहाँ पे शायद लिखना भूल गया क्या उर्दू, नहीं नहीं उर्दू नहीं है यहाँ पे। सामान्य ज्ञान पे पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और उसके बाद बौद्धिक चांचड़ी के ऊपर भी पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैथ्स और रीजनिंग आने वाला है, तो यहाँ पे भी टोटल सौ क्वेश्चन बन गए, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस था, पेपर पैटर्न वो भी मैंने बता दिया, आपको समझ में आ गया होगा। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आपको अगर आके मेहनत करना है, एग्जाम क्रैक करना है, तो मैं यही बोलूँगा कि आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। और इसमें सैलरी भी बहुत अच्छा है, ठीक है। जो अपर क्लर्क, क्लर्क का सैलरी है, अगर मैं बात करूं तो क्लर्क की सैलरी चालीस हज़ार के आसपास रहेगी और ऑफिसर की जो सैलरी रहेगी पचास हज़ार के ऊपर होने वाली है, ठीक है। सब कुछ ले दे के पचास हज़ार के ऊपर जाने वाला है आपकी सैलरी, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा जॉब है और इसमें काफ़ी सहूलियत भी आपको मिलने वाली, ठीक है। तो मैं यही बोलूँगा, अगर आप ज़रा भी इंटरेस्ट है इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए तो इस पर कॉन्टैक्ट करिए और फिर हम लोग कोर्स जल्द ही लॉन्च कर देंगे पाँच तारीख से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।